Hello everyone, आज के session में हम बात करेंगे कि Indeed से हम अपना resume कैसे delete करें तो चलिए हम start करते हैं, ले चलती हूँ आपको अपनी computer screen पे तो सबसे पहले मैं www.indeed.com open करूंगी उसके बाद मैं sign in पे click करूंगी Sign in पे click करने के बाद मैं आप email ID और password से भी login कर सकते हैं उसके लावा आप sign in with google भी कर सकते हैं, sign in with apple भी कर सकते हैं, sign in with facebook भी कर सकते हैं अभी फ्लाल में sign in with google पे click करती हूँ जब आप sign in with google पे click करेंगे, तो जितनी भी mail ID से आपका google account आपके system में login है वो सारी mail ID यहाँ पे display होंगी और आपने जिस mail ID से अपना indeed account बना रखा है, आप उस पे click कर देंगे जब आप उस पे click करेंगे, तो यह login हो जाएगा जब login होगा, तो इस तरह का interface दिखेगा और login होने के बाद मैं यहाँ पे click करेंगे जब आप यहाँ पे click करेंगे, तो यह window open हो जाएगी उसके बाद आप profile पे click करेंगे, profile पे click करने के बाद में आपका cb यहाँ पे show होगा remove करने के लिए आपको यह option है, remove your resume इस पे click करेंगे, जब आप इस पे click करेंगे तो इस तरह से एक छोटी सी विड़ो open होगी yes, remove my indeed resume अगर आपको remove करना है, तो आप यहाँ पे click कर देंगे और अगर mind change हो जाता है, कि नहीं अभी रहने देते हैं तो आप no keep it पे click करेंगे तो मैं उम्मीद करती हूँ, आपको समझ आया होगा कि indeed से हम अपना resume कैसे delete करें in case फिर भी आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप मुझे comment कर सकते हैं मेरी mail ID पर आप मुझे mail कर सकते हैं मिलती हूँ, फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बंदे मात्रम